करने में सहायता करती है दोस्तों आप जानते हैं कि फोलो का राजा आम स्वाद में काफी मीटा होता है इस आम में गुठली भी पाई जाती है जो कि सरी के लिए काफी फाइदे मनसाबित होती है आम स्वाद में जितना ही अच्छा होता है उसके गुठली का फाइदा उतना ही ज्यादा होता है तो दोस्तों आये जहनते हैं कि आमके गुठली से होने वले फाइदों के बारे में चुए दूर करने के लिए आमके गुठली फाइदा पहुचा सकती है इसके लिए आमकी सुखी गुठली पीसकर पाउडर बना ले। इसके बाद इस पाउडर में निम्बू रस मिला कर सीर में लगा ले। इस प्रक्रिया से जुए खतम होगी और हमें मिर्द मिलेगी। दोस्तों आप जानते हैं कि आमकी गुठली को सिविक मतरा में खाए जाने से हाई ब्लड प्रिशर की समस्याव से भी निज़ात दिलाई जा सकती है। इसके साथ ही दिल की बीमारी की समस्याव को भी इससे दूर किया जा सकता है। यह हमारे कोलेश्ट्रल स्तर को भी नियंट्रीट किया जा सकता है। आमकी गुटली ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक करके खराब कोलेश्टेल को सहाइता मिलाती है। मोटापा से लोग परेशान रहते हैं, मोटापा को दूर करने के लिए आमकी गुटली का इस्तमल किया जा सकता है और वो काफी फाइदेमन साबित हो सकती है। दोस्तों आप जानते हैं कि हमारे आजकल बीट्वेल्स की कमी बहुत रहते हैं लड़कियों के लिए तो उसके लिए भी गुटली का पावडर बहुत फाइदेमन्द होता है। और गुटली का पावडर बनाके उसको सुबह उसमें नमक डालके इसका ब्रस भी किया जाता है। तो वो बहुत आपके दाथ बहुत चमकेगा और बहुत अच्छा रहेगा इसके लिए। थेंक्यू।